गोविन्दा गोविन्दा आपकी वो मैडम तिरुपती में छेपी थी ना डीजीपी साथ तुमारे ओफिसर्स वहाँ पहुंचे उससे पहले इंडिगो फ्लाइट पकड़के हमारे लोगों ने उससे कबजे में ले ली इस केस की आईविटनेस वाली लड़की की आधे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे वे एसीपी कुछ तो बोलो तुमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूँ सुन्बे जीके इंडिगो फ्लाइट हम चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूम के तो आए बड़ टोटल वे वो लड़की मर्डर के वक्त मोकाई वारदात पर थी ही नहीं इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी में विटनेस नहीं वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारंट साइन करेगा केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में यह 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 क्या भख रहा है तो तेरे आसपास कोई टीवी हो तो उससे जरा ओन करके तो देख एए टीवी टीवी ओन कर हाँ अभी ओन करता हूं चाहे मैं अपने इलाके में रहूं चाहे मैं ते में प्रोग्रेस हुआ है पुलिस ने इसके एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है वो कौन है देखते हैं वार्दात वाली जगे पहमें यह सारी चीजे मिले हैं काव्या को जी के भाई और उसके दोस्तों ने मारा यह मैंने अपनी आखों से देखा है सार उस वक्तों मैं डर के मारे मता नहीं पाई लेकिन इसी पीजर ने मेरे इनमत पढ़ाई इसलिए आज मैं बोल पा रही हूं उन शैतानों ने उसे जिन्दा चला दिया मालिक, आप इस मुसीवत से कैसे बचोगे, उसकी गवाई से आपको छोटा भाई फंस गया, अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूणेंगे, और एक बात, आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है, और वो हीरोईन, हां, तेरा भाई इस वक्त पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा, there's a diversion, on the way to Central Jail, तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है, आने वाले साथ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज तबाह कर दूँगा, get ready, यहां तो लॉक है सार, वसी, Old City का शेर, क्या रहे, बहुत होश्यारी दिखा रहा, आजकल शेहर में, मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझ में, अगर है, तो दस मिनट में पुरानी बाशाब बस्ती में आकर अपनी हिम्मत दिखा, आ, आकर दिखा अपनी मर्दानगी, कियाु नहीं दुदु की कि बाशंची को अजोकर के अshe拍 , किली के आमी कि हüfड नेरी घ्रहा है, रह। कर घ्रहु रहाए, नहीं को मायाने रहा, आली इस रहा ह। मैंद thingry में रहा है, भी newerख, प्र थोस्ते लिखते है प्रोडिन अचिक प्रोडु झा जो झादो उटादो प्रोड को सुप सुप जादो को जादो मुझे बीच में तो मच छोड़ना मार क्यों रहा है कि मुझे बाख कर दूएट फास्ट मिल गया सर मेरा बेटा यह मेरा इलाका है तू यहां से जिन्दा बच कर नहीं जा सकता है बरस्साले को आजब लाही मिन श्यतान इर्रजीम बिस्म लाही रर्हमान इर्रहीम अलहम्दु लिल्ल्ही रब्लामीन इन मिन अकवर इल असामी अनु आदाल मुझे बाख कि लगाओ वसीम भाई कुरान पवित्र ग्रंथ है इन आयतों का मतलब समझते हो तुम गुन्हेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुन्हेगार होता है गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता शाबाश पेटा मैं कमिन सार कमिन रमेश अच्छ जी के एल लेगल कंस्ट्रक्शन को रोकने वाले कॉर्परेशन के इंजीनियर को मारने के धमकी दी गई है सर उन्होंने जी के खिलाफ कंप्लेंट लिखवाई है हुमारे डेपार्टमेंट को हवेशा उठा तिखाने वाला चीके हाब हमारे जाल में फस गया है रमेश तर माई त्लेकशन उखहिंज जीके संयाया अधित शीम संयाया व give जिसनावाद! मैं आपको जो खुशखबरी देने वाला हूँ वो क्या है? मेरा भाई नानू, बहुत जल्द राजनीती की दुनिया में कदम रखने वाला है. ये स्थरा मुझे इस्जत देते हैं, उसी तरह इसे भी इस्जत देंगे! जरूर देंगे! जरूर देंगे! Excuse me, sir. बाहर जाते समय बिल्ली मेरा रास्ता काटे, तो मैं बुरा नहीं मानता. लेकिन पुलिस वाला मेरा रास्ता काटे. गवर्मेंट की जमीन को कबजा करके आप शॉपिंग कॉपलेक्स बना रहे हैं. उसे रोकने के लिए सरकारी ओर है. जिस एंजिनियर ने आपके इलिगल काम को रोकने की कोशिश की, उसे आपने मारने के धम की दि, इसलिए आपको ठाने चलना होगा. नाम क्या है? एंजिनिर सुमाश कमार. तेरा नाम. रमेश. तुम मेरी गाड़ी में आएगा, या मेरी गाड़ी को फॉलो करेगा? आपके गाड़ी में चलो. कम्प्लेंट देने माला इंजिनियर, यह कैसे हो गया मेरे भाई? अक्सिडेंट हो गया. एक्सिडेंट? नाम क्या है? रमेश. स्टेल लगवाने वाले मंत्री का ना. श्यामला. ओ. मेरे साथ चलेगा या फॉलो करेगा? फॉलो करूगा. फॉलो करूगा. फॉलो. बना रहा था. आप उसे इलीगल बता रही है. आप लीगल का नोटिस दे देंगी, तो मेरे आदमी काम शुरू कर देंगे. वो लैंड सोशल वक फांडेशन के लिए गवर्बेंट ने रिजर्व किया है. वहाँ कोई कुछ नहीं बना सकता. सोशल सर्वेस. तुम औरतों को 33% तारक्षन देकर अपने ही पैरों पर कुलहडी मार ली. औरतें केवल चूलहा फूंकने और बच्चों को पैदा करने के लिए होती है. मैं नहीं जूंगी, हो नहीं सकता. मैं पांच मिनिट का वक्त देता हूँ, मुझे नहीं उसी चाहिए. मैं आपकी धंकियों से डरकर आपका काम नहीं करूंगी. तुझ में जितनी ताकत है वो लगा ले. दो मिनिट में तेरी कुर्सी गई. फिर घर पर बैट कर फैमिली के साथ साथ बहुत देखना. एक नंबर टाइम पास. मैं तो अपना… आर एन वी मिनिस्टर में श्रामला को पत से हटा दिया गया है. अब वो पदवी मुख्यमंत्री स्वयम अपने हाथों में रखेंगे. ये सूचना हमें मुख्यमंत्री कारियाले से मिली है. आगे की समाचारों के लिए हमारे साथ बनी रही है. कंप्लेंट देने वाला एंजीनियर नहीं रहा. पर्मिशन रोकने वाली मिनिस्टर भी गई. तेरा सस्पेंशन ओडर आ रहा है. इतने सालों के पोलिटिकल करियर में, किसी ने मुझे पुलिस टेशन बुलाने की हिम्मत नहीं की, और ना ही किसी पुलिस वाले की मेरी चौखट टकाने की जुर्रत थी. और तू मुझे पुलिस टेशन बुला रहा था. I hate police. Hey, DGP. ठीक है, हैदराबाद का बादशा. यहां मेरी हुकुमत को रोकने की हिम्मत किसी में नहीं. तुम्हारी यह जीत पॉमानिट नहीं है. आज तुम्हारा दिन है, कल हमारा होगा. Good. Positive attitude. तुम्हारी यह आदा पसंद आहीं. तुम्हारे department में तुम्हारे जैसे जावास पुलिस वालों में कितनी मरतानगी है, यह मैं भी देखना चाहता हूँ. तुम्हें से एक तो होगा जो मेरी बराबरी का होगा. वो, मिनिस्टर लाइप पे है, बात करो. करता हो ना भाई. मिनिस्टर जी. मिनिस्टर जी. मुलिया मंत्री जी. अरे आप बोलने के लिए बचा क्या है? तुम तो वहाँ आराम से एसी में बैठे हो, और मैं यहाँ जंगल में फसा हूँ. इनकी मांग जल्दी से पूरी करो, और मुझे यहाँ से ले जाओ. ACP कल्यानन टीम, हैव एंटर द फॉरेस्ट. इन्फॉरमेशन मिली, पुलीस हो ले आगे. कमीने पुलिस को बुलाता है तेरी तो, सब लोग पोजिशन ले लो, उस तरब जाओ. सर, अंदर कोई भी नहीं है. पुलिस, बाहर आजाओ, बटना इसे खतम कर देंगे. अबे, तुम लोग यहाँ मुझे बचाने आया हो, जब बच्चों कितरा आग पिछोली खेलने आया हो? हाई, माइडिया किड्नापर, क्याजे हैं आप लोग? जनाब जैपी साहब, एसीपी कल्यान से ना. जैपी जी, आप घबरा क्यो रहें? घबराओं नहीं, तो क्या करूँ? भागलों की तरह अकेले आयो, ताकि मेरा यहां तिम सजकार देख सको, जो, गन कहा है, क्या चिट? अब यहीं खड़े रहें, वातना गोल ही मुझे लग जाएगी आये जैपी जी, पेशन कम्लीट हो गया है, अब आप आराम से यहां बैठ जाएए अरे बाप ने, तुम्हें अकेला देखकर डर गया था, लेकिन तुम्हें सबकी बैंड हो जा थी, यही जान बचाकर तुम्हें कमाल कर दिया मैंने आपकी उम्मीद से अच्छा काम किया है, अब मेरा भी एक काम करना होगा जैसा काम? IPS पास करने के लिए बहुत तिकडम चलाईये मैं, मेरा एक औरजन प्रमोशन करवाकर हाइदरबाद पोस्टिंग करवाई ना? यहां पर खोलियां चल रही हो और तुम्हें अपने प्रमोशन की पढ़िये? वह सब नहीं होगा, तुम मुझे यहां से बाहर निकालो चल यह पहले फोन लगाई तुम पोलिस वाले हो या पोजिशन वाले हो नायक साब मैं जेपी बोल रहा हूं आपने जिस पोलिस वाले को भेजा है वो मुझे बचाने की बजाए ले टूपेगा उसे तुरंट प्रमोशन दे कर हैं हैदराबाद पे पोस्टिंग करवा दो ह मैंने बोल दिया है अब चलें वो क्या है फोन की बात पर मुझे वरोसा नहीं है ट्रांसफर की फाक्स कॉपी MMS से इस फोन पर भेजने के लिए कर आपको बचा लूँ तेरी हरकतों को देखकर लगता है नकसलियों से बड़ा दुश्मन तो तू है उनसे बोल जल्दी MMS भ कर अपना फर्ज नहीं बहाओ बेटा इसलिए तो ट्रांसफर लिया है सर किसी की लाइफ से खिलवाड करना है सुनो अंकल आपका डीजी भी कहा है वो देखे आ रहे हैं यह महाशा कोन है यहां ड्यूटी जोइन करने आए है सर सीनियर ओफिसर को देखते तुम्हें सेलूट कना चाहिए क्या तुम्हें यह भी नहीं बता उस्सा मत हो यह अंकल वो फॉर्मालिटी भी पूरी कर दूंगा पहले ड्यूटी तो जॉइन कर लूँ दिस इस यूर ज जोन मिला है अरे वेस्ट जोन है जूबली एस्टेट बंजारा हिल्स माधवपूर बहुत पॉश एरिया मेरी कमाई अच्छी होगी किस कमाई की बात कर रहे हो मेरा नाम इमांदारी से नाम कमाया जाता है सर सिंसेरिटी से काम करना करूंगा सर ऐसा काम करके दिखाऊंगा क क्याना सर जितनी सिंसेरिटी से काम करूंगा क्राइम उतना ही कम होंगा और बगवान भी कुछ होंगे गुद बाई सर क्या प्रिटिशन और पुलीटिशन और पुलीस गो फॉर मलाइब मुझसे पहले जो एसी पी यहां आए वो कैसे थे मैं नहीं जानता लेकिन मेरे साथ कैसे पेश आना है ड्यूटि कैसे करनी है और पुलीस वाले कैसे होते हैं यह मैं तुम्हें बताऊंगा अपनी सोच और फर्स को जनता और अपनी भलाई पर नियोचावर करेंगे और जनता की जेबे खाली करेंगे अपने लिए अपने बच्चों के लिए आने वाली पीडियों की भलाई के लिए इलाके के हर धंदे वाले को अपनी मुठी में रखकर उससे हक से अपना हिस्सा मांगे पेट्रोलिंग क्रिमिनल चेसिंग ये सब रिस्क उठाए बिना फाइनाशली सेट हो जाएंगे हम अपना धर्म और कर्म निभाने के लिए ज़्यादा नहीं उचलेंगे अरे इतने इमोच्ट नहीं क्यों होगे तुम सिंसियर रहना चाहते हो क्या यहां पर जितने भी एसीप डीसीप आते हैं सब अपने अपनी चेमें भरते हैं हमारे राच्चे में हम जैसे सी आई ऐसा हो पुछता कौन है से आपने हमें दिनेक का एक रास्ता दिखा दिया इस शहर के हर पॉष एरिया में आज से मैं तुम्हें प्रोटेक्शन दूँगा कमफर्टेबली क्राइम करना लेकिन उसमें से 20% मेरे पुलीस भाईयों को देना और इसके अलावा टेक्नोलोजी इस्तमाल करो फेस्बुक ट्विटर एक्सेटर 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 एक्स जास्ते पर निकल पड़ो गॉड्ड ब्लेस्यू माई चिल्रेन वारे वारे ड्राइवर का है दिखाये नहीं दे रहा पंडी जी ओटो वालों से मांगोगे तो क्या मिलेगा कार वालों से मांगो जल्दी रही सोजाओगे जाने दो उसे क्रीशूर ये कल्यार आमा बंकर य पहरी हो ग्या कब से आवाज जनाओ सुनाए नहीं दिया हुआ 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 है सॉरी आपका नाम कर दो सुद्धानि नाइस ने और तो भूलू क्या अगल्यान कि पांडे जी कुछ सोशल वरकस हमारे रेवोल्यूशन को शटका देने की कोशिश कर रहे हैं कहां है वो हेलो हम सच्चा स्वराज लाना चाहते हैं इसके बावजूद आप लोग खामोश क्यों बैठे हैं यह जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ यह पूर्जारी जंगू मै कर आपको किसी से भी दडरने की ज़रूरत नहीं है उस एसी पी को हम हर हाल में हटाका रहेंगे इस ग्णस कुछ मन्यजारी नेश्यम प्रदायत बुर्धी ने नेला, आप यह गीता का पाड़ ुबड़ को पढ़ा है सार। तुम ज़रा अपनी प्यारी वान को 360 डिग्री घूम करतो देखें यह क्या कॉंसेट्ट है सर वन नॉट एट किसका नंबर है एमर्जनसी में एम्बुलन्स का नंबर है पेशन्ट को हॉस्बीटर ले जाता है किसी भी हालात में टाइम पहुंच के मरिजों की जान बचाता है और उसका बिलकुल ऑपोसिट है एट नॉट वन हमारे खिलाब जा तुम्हारी हालत तो फटीचर जैसी हो गई है उससे भी बुरी हो गई है सर आप ऐसे पहले पुलिस वाले हैं जो सिर्फ देंडे से कमाल कर रहे हैं कुछ करने वाला मैं कौन होता हूं यह सब तो ईश्वर के लिए काम जालिम का और नाम इश्वर का अरे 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 शोड़ यार भी बहुत लोग है सर अरे यार उसे तो हटा नहीं हो रहा है यह काट गये पीचारी आड़तों पर लड़कों का जूल्म छी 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 लड़कियों की मांग है कि शराप को जल से जल बंद कर दिया जाए एक वाटा ब्रांडी दीना भाई ब्रांडी और विस्की देना जिन बियर और बोटका यह निजे बना थांक्यू भाईया सोडा नहीं लोगी ज़रूरत नहीं यह यह पकड़ो और अब बोलो गन लेकर किसने किसको दोड़ाया था बोलो बताता हूं दीदी अचानक इसका एक्सप्रेशन ऐसा बदल क्यों गए हम लोग न्यूस पर ध्यान देते हैं ना तुम बोलो बोलो इस गोरे चिट्टे चोकरे पर जान बूच कर अत्यार कर रही है और जूटे इल्जाम में फसाने की कोशिश कर रही है एक लेडी टीवी फाइव रिपोर्ट अब यह हमारे पीछे के लगए आएगा ही देशी पीने वाले को इंग्लीज पिला दी यह लेओ वोलो और फिर रॉमेंट्रिक तरिके से बूछती हो देगा ना क्या होता इससे हमारे पीछे ऐसे बाग रहा है जैसे ओलम्पिक में गोल्ड मेंडें इस शैतान से अब हमारे भगवान तो फिर शुरू हो गया पांडी जी आप हमारे लिए भगवान है हमारे बच्चे मुनिसिपल स्कूल से कॉर्परेट स्कूल में शिफ्ट हो गया है बढ़ी आयरिया है एडवांस भी देदिया है सर्वेरी गुड मा बहुत खुश है पिता जी ठीक हो गए चोटा बढ़ रही है अरे भाई आपके वच्चा साच्छो का है पांड़ी अरे अरे शोरी से नमस्कार से अरे अरे तुझे नहीं छोड़ा रुक गया चलो वह चला गया चलो ओफिस जाना है अरे तो अच्छा हुआ पुलिस वाले मिल गए यह क्या दूड़े चाहिए मुझे इस हूर और लंगूर का कॉंबिनेशन कुछ समझ में नहीं आया वह हूर कहीं आपको पसंद तो नहीं आगई बाड़नी थी अल्मोस्ट मेरे सपनो की रानी है मेरी हमसफर यही होनी चाहिए मुझकिल है सर वह प्रेस वाली है आप पुलिस वाले प्रेस कॉंफरेंस बुलाओ अच्छा सब लोग आ गया है ना हाँ आ गया सर TV9, UTV, NTV, मेरा चैनल कहा है यह फैन अचानक बंत कैसे हो गया दुबे जी मैं भी आपका फैन उसा यह बताएए यह प्रेस कारस के ओ पलाई गाई है व्लनम देटर सो रहा हैं उनके बारे में कहना है कि रावरागंजी के बारे में दुभरेस रैकट नेताओ के बारे में नेक्स लाइटों के बारे में? रेप के बारे में? दूबे जी, जो स्टॉल में बैठकर फर्स डे फर्स शो देख रहा है ना, उन्हें बालकनी में बैठा है अरे बताईए ना, सर अरे बता रहा हूं ना, यहां पर भुजय खाने नहीं बुला है सारे मर्द पीछे जाओ, और और अरतों को आ गया यह कौन सा कॉंसेप्ट है? जैसे बस में होता है, कॉई कॉंसेप्ट है आपने प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया? हमेशा जीन्स टीशिट में रहती हो या साडी भी पहनती हो यह सवाल आप इसवक क्यों पूछ रहे हो, शादी होने के बाद शॉपिंग के लिए तो आप ही ले जाओगे ना प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया है? शादी के बाद जॉब छोड़ दोगी क्या? क्या सुन होते पांडी जी, आपका हाथ बटाने के लिए ये बेचानी सर्विस करती रहेगी अचा, सर, बस्टनल मिटिंग नहीं, प्रेस मिटिंग है हमारी इजद नहीं है, हमारी माइक की इजद नहीं है, मैं फार्दू बलानी है ये बागवाद गीता कहां से सुनाई दे रही है, अरे कहां से सुनाई दे रही है प्रेस वालों के साथ कुछ मत करना, वरना सौब की सब्सुहर पास्टो का मसला हो जाएगा, प्लीज, सर, प्लीज Okay, my dear media friends, आपके लिए ताजा ख़बर है, कली 36 गड़ के हमारे पुलीस कॉंस्टिबल परवेश, रिपोर्टर रीटा से, लव मैरेज कर वैठे है इसे news कहते हो, लगता है टाइम पास कर रहे हो पांडे जी का उदेश है कि 36 गड़ की घटना से इंस्पायर होकर, वो एक लेडी जर्नलिस से शाधी करना चाहते है हाँ, हैना मिसिस पंडे, अरे सुनो, परसनल काम के लिए दुबारा प्रेस का इस्तेमाल मत करना, टाइम बर्बाद कर दिया चोटी-चोटी सोच रखने वाले लोग है, वेरी स्मॉल थिंकिंगि, सबको आडे हाथ ले रहा है दूबेजी, पूंगी बजाएंगे सार, उस ACP का कब तक इंतिजार करेंगे, कितना टाइम हो गया, अब तो भूग लगने लगी है, मिटिंग स्टार्ट कीजिए न, मीटिंग कैसे स्टार्ट करूंगा, जिसके लिए मीटिंग रखी है, वो यभी तक नहीं आया है, कहा है वो, आज पतानिया जपो किसे बुन है, कहा है, कहा है, सार, आप अपना काम कीजिए, हम लोग अपना काम करते है, कहा है, हमारे साथ, मैं तुझे बताता हूं, जा करने जा रहे है, हाई मसाज, और पैसे, तो फिर मैं पहले जाओंगा, दुवारा नहीं करवाएगा तू, अरे, कहा है, मुलाजा होश यार, ACP सर, महारा जा रहा है क्या, बलाओ उसे, आगे, कितना लेट करते हो, क्या बता हूं, सर, बाहर पुलीस के ड्यूटी, घर में अलग ड्यूटी, दोनों सेट्ल करके आ रहा हूं, देखा देखा, हमारे सामने सेटलमेंट की बात कर रहा है, सेट्ल का मतलब कुछ और था, सर, ब्यास के भाव सेटल करके आ रहा हूं, मंडी में सबजियों के भाव कितने बढ़ गए है, टमाटर का क्या बाव चल रहा है, महाशाय, विल यू प्लीस सिट डाउन, शूर सर, बताईए आप लोग की कंपलेंट्स क्या है, अब आपको क्या बताएं सर, बियल स्टेट के ध सस्पेंड करना इतना इजी है क्या, सेंट्रल बोर्ड की कमिटी आएगी, एंक्वाइरी होगी, सबूत गवाह देखे जाएंगे, क्या मेरे खिलाफ किसी ने रिटन कंपलेंट दी है सर, कैसे देंगे सर, घीता का श्लोक सुना कर लोगों को वैकुन पहुचाता है, कहां से जाता है, कहां ले जाता है, कोई कुछ भी नहीं जानता, चलो ठीक है, इतने सारे जोनल ओफिसर्स हैं, क्या किसी ने मेरे खिलाफ गवाह दी, DCP राउ से ही पूछ लीजे, मेरे खिलाफ कुछ कहिए ला सर, आप तो बहुत अच्छे हैं सर, यह अच्छा है यह बुरा तु तो भी मुझ पर आरोप लग रहे हैं, तो क्या यह बे बुनियाद आरोप हैं, जी हां सर, मेरे काम पर आरोप लगे हैं, यह मीटिंग इसलिए तो, इस डेव तो सोरोप इंसान के आने के आने के बाद ही हमारी जिनने के में बदला हुआ हैं, अरे दूबे जी, पॉंटे ज पॉप है यह, इनके जैसे आज तक कोई पैदा नहीं हुआ, हम, सच है, हाँ, हाँ, तो मैं चलू, सर, मुझे लगता है, यह महाशे इस शहर में कुछ अलग ही रादे के साथ हाए हैं, जीके, गुड मॉनिंग, खैसे हो, मिनिस्टर, अरे क्या करें हो, जरा रुख जाओ, इस प्लेट में जीके साव ने नाश्ता किया है ना, इनका जूटा क्यों खा रहे हो, चाहो तो एक प्लेट और मंगा लो, चुनो राजा, नाहीं इनके घर में नाश्ते की कमी है, और नाहीं मेरे पॉकेट में पैसों की, मैं यहां जूठन खाके यह सावित कर रहा हूं कि आज मैं जो कुछ भी हूँ, वो जीके साब के बदालती हूं, मालीक, वो लाइन पर है, वो हमारी बात नहीं मान रहा है, वही तो मैं भी कह रहा हूं, वहां जब मेरा कुछ नहीं चल पाया, तो आपका कैसे चल पाएगा? क्यों मैं, हमेशा हमें ताइम पर बोलता है, हाई मिनिस्टर अंकल, हाई नानू, कौन है इस रहा देखो, इस रास्ते में क्या गुंडगर्दी चल रही है, यह उनी फाहम की पेशाती करता है, तुने पुलिस वाले को मारा? राजा, तुम इसे खुशो कर शाबाशी का सर्टिफिकेट क्यों दे रहे हो, बीजीप के पास कम्प्लेंड गई है, मेरे कैने पे मामला सौरी पे नहीं पढ़ सकता है, तुम ज़रा कहो ना इसे सौरी बोल दे है, तुम क्या पागल पागल हो गया हो, कभी-कभी पागलों अंकल होम मिनिस्टर, यही सोच कर अगर छोटा घलती करता है, तो हमें उसे कवर अप करना चाहिए, और तुम उसे कॉम्प्लिकेट कर रहे हो, यही भरस्वार कुटों पर, फोन फोन ना जल्दी, मैं अभी करूँगा, सारी डिल तुम ही करोगे क्या, सारा काम तुम ही नि है, यह कौन से बड़ा केस है, भड़कने की जरूत क्या है, मैं नहीं हूँ क्या, को अपना दिवाग तरा चुटना रख, मैं अभी उस डीजीपी की तो, बोलिया सर, कल रात को दो पुलिस वालो ने, मेरे भांजे के रास्ता रोका, और उसे बहुत परिशान किया, उन दो में कोई भी आएगा, मैं परताष्ट नहीं करूँगा, बेटर लख नेक्स टाइम, मुझे छोटा सा डाउट है, आखिर तुम्हें पुलिस वालों से इतनी नफरत क्यों है, बिल्ली को चुहे से दुश्मनी क्यों है, शेर को हिरंट से दुश्मनी क्यों है, शिकार करते कर थक जाता तब भी छोड़ता नहीं, नेचर इंस्टिंक्ट, ये तो एक प्रकृती का नियम है, जिसका जैसा स्वभाओ, I hate पुलिस, क्या करें, दूबेजी, तुरंट किसी पार्टी पर रेड मार कर उसकी कमाएगा थोड़ा सा हिसा अपने जब में डाल लिया जाए, शुब करो या, कमाने के अलावा कुछ नहीं सूचता, आज मौसम कितना रोमांटिक है, मुझे अपनी डालिंग से मिलना है, इस वक्त से आएंगे, अगर मैं कहूँ उस एटियम पे डाका बढ़ा है, तब तो आएंगे ना, इस वक्त एटियम में डाका डालेगा कॉन सर, हलो, सार, जब से आपने हमारा बैंड बजाया है, हमारे तो सुरताल ही बिगड़ गए है, अब डगैती के इल्जाम लगा के कहां फसा दूबे, इनका इलाज करो या, इनका इलाज करने के लिए ये दवा खाने में आये हैं किया, सेंट्रल जेल भेज देते हैं, ए सुना, धुलाई के लिए तयार हो ना, अब फिर से दुलाई की, ज़ाग ध्याओ, कॉल्ड़ प्रेस, यहां एटिय में कोई चोरी हुए के साथ, यहां सी यर के होते हुए, जुने सवाल करना चल्पी चल्पी चल्प, यहां सवाल पूसले कहाख सिर्फ मैडम को है, आये मैडम, आये, यह लोग कब से सुधर गए वे, और क्या सर, इन्हें एक घंटे पहले, एट नौट बन में खर्चा मिल चुका है, लगता है, आज बड़ा धमाल होने वाला है, चोरों का चेरा क्यों ढखा हुआ है, जिर्फ अपना काम निकालने के लिए यह सर, हम पे इल्जाम दगा क्या हमारा शोषण करते है, तुम भी तो कुछ बोलो ले यार, अरे, क्या बोलू बे, आमने कैम अपने ब्रेन का इसने मल कीजिए ना, अचा, रात में डाका नहीं पड़ा क्या, सुनाएगा ही पर जूलरी शॉप लूड़ गया, वही हुआ होगा, मुझे मोटा भीम पे शक है, फ्लैट नंबर फोर, हाउस नंबर वन जिरो पोर, त्री चुरनाकर हैदराबाद, इसकी बहन और जीजा इसके साथ रहते हैं, इसकी दीजी को अलग ही पुलीस का पैशन है, इसलिए एक बिजनसमेन ने अपने आपको पुलीस वाला बताकर उसे शादी कर ली, आपको इस लड़की को पटाना है तो सबसे पहले आपको इसकी दीजी को पटाना होगा, जीजा ने जूट बोलकर सादी की लेकिन आप तो असल के पुलीस वाले हैं सर, आपकी बात तो बनी जाएगी, जोरी किसी और ने की और माल मुझे मिल गया, दूबे जी, हमारा अगला स्टेप क्या होना चाहिए, प्यारे पाड़ी जी, छोटी से भीड़ने से बहतर है कि बड़ी को पटाया जाए तो आपका काम हो सकता है, ऐसा ही होगा दूबे जी, माही, डालिंग माही, यह घर पर तो है ना, कौन है आप लोग, आपकी जो बहन है ना, मैं उससे प्यार करता हूँ, इतनी हिम्मत, हमारी चुटकी से क्या थिया, सहाब ACP है, हाई मैं मल जाओ, आया, यह महेंगे फर्ष पर सस्ता फर्निचर, दूबे जी, बदल देता हूँ, नई शोकेस में पुराना टीवी क्यो है, बदल दो, बदल दो, आपका ये गला, इतना सुना क्यो है, यह बंगला पुराना हो गया है, जूबली हिल्स में नया ले ले, वो हमारे एरिया में नहीं आता कोई बात नहीं, दामाजी, आप बैठिये तो सही, आपकी क्या सेवा करूँ, क्या लेंगे आप कॉफी, टी, खोल ट्रिंक, एजी, क्या हुआ जानू, यूनिफॉर्म में खाना पका रहे हैं, प्रोब्लम नहीं होता क्या, क्या करूँ भाई, मेरी घर वाली को ये दीदी, इस अंदर आने की इजाज़त आपने दी, ए चलो निकलो या आते, चुपकर, घर में आए महमानों को कोई इस तरह बाहर निकलता है, क्या, जाओ, उनसे थोड़ी बात है, सेर, तुम्हारे लिए बहतर है, बाहर निकल जाओ, वरना एक पुलिस ऑफिसर एक रिपो के बाज है, मेरी छुटकी का कहा मत मानो, तब क्या कर लोगी, दीदी, इसे रेस्टरॉन डिनर के लिए ले कर जाओ, ले जाओ, लेकिन यह आएगी क्या, फामिली के साथ क्यों नहीं आएगी, कुछ और था होगी, दीदी, सामने इतनी चैर्स खाली है, फिर भी सबको यही पुलिस अंकल, ओटोग्राफ, वो वाला डायलोग बोल भी है नाती फॉलिस के नाम से अच्छे थरथर काप ने लगए, तो सीधी का करेईँ काप हो है friends, we are happy to announce most visiting best couple of the year and that is Mr. Kalyan and Mahi most visiting couple ?at दो एक मैकं यहाबत first time kayu बजाईए बजाईए ताली बजाईए एई अरे माही ओ माई ओ माई बेबी तुम इस दिल को मेरे चुरा के ओ माई ओ माई बेबी तुम जाओगी कहां सरमा के इतना भाव दोने के बाद भी नहीं पल्टी मुझे नहीं लगता वह आपसे पटने वाली है थांक्स दूबे जी उस केस का जो अगर आफिस में टीवी है तो उसे आउन करो बहुत दिनों से फसा हुआ जीके कमर्शिल कॉम्प्लेक्स आखिर कार बनकर तयार हो गया है जिसके कंस्रक्शन को रोकने के लिए बहुत तो नेगोशिश की थी उसकी ओपनिंग आज पुलिस ओफिसर के हाथ हो गई मिस्टर जीके is a very good human being काफी परिशानियों के बाद ये complex बना है हमारा support उनके साथ हमेशा है उस ACP ने जो कहा वो तुम्हारे कानों तक जरूर पहुचा होगा वो ACP कोई और नहीं तुम्हारा अंच तुम्हारा अपना ही बेटा है तुम बड़ी उल्जहन में फंसके हो DGP उसने तो तुम्हारी ही कमर तोड़ दी गुड़ा अप्टनून DGP साहर स्वीट्स लीजिये सर यह क्यों जीके साहब के मौल उपनी के खुशी में DGP साहब आपके फादर है यह सब जानने के पाद जूमने लगे हैं सर अच्छा लेकिन जड़ा देखो इन्हें मूह तो लटका हुआ है संभल कर रही है सर आने वाले वक्त में और कई जटके खाने हैं तो मैं चलू सर सर उसका रिकॉर्ड पता करवाया है मैंने कल्यान सिंग उसका बदला हुआ नाम है और वो उत्तर प्रदेश के किसी अनात आश्र में पढ़ लिकर बढ़ा हुआ है उसकी बच्पन की तस्वीर फैक्स कर रहे है लो देखो रॉकेट कैसे गया देखो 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 लगता है तारे तूट रहे हैं ना मा बिटाजी आ रहे है ना आएंगे बिटा क्यों बाभी अभी सर नहीं आयれません तेहर के दिन व्यद्री डूटी कर रहे हैं जूटी तो में विकरता हूं मगर परिवार की ध्यान रगता हो ऐसा क्या कामें जो परिवार की खुशी से भी बड़ा हूं सुवे जल्दी रिपोर्ट करना बच्चे के लिए कुछ पटाके तो साथ मिलाते अरे सॉरी बेटा अभी जा कर लिया है नहीं मुझे नहीं चाहिए अक्सर मेरे दोस्तों को उनके पिता के साथ देखकर बुरा लगता क्योंकि मेरे नसीब में सिर्फ उनका एक फोटो था उन्हें कभी मेरी कोई फिकर ही नहीं हुई जिन्दगी में जो थोड़ी खुशी मिली है वो मुझे मेरी मा की बदॉलत मिली है तो यहीं बेट में खाने के लिए कुछ लाती हूँ मा क्या हो गया मा मा क्या हुआ आमी वालों को भी इंफापा पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ना पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुशना होगा गुर्णाज जी मेरी वाइफ को पेन स्टा मा कंडिशन बहुत क्रिडिकल है ओप्रेशन जल्दी नहीं किया तो मा और बच्चे दोनों को खत्रा है आप जल्दी से इसके पिताजी को लियाए उस वक्त मेरा साथ देने के लिए मेरा अपना वहां कोई नहीं था मेरी मा की जान बचाने के लिए मेरे पास पैसे भी नही कि अपनी बीवी की जान बचाने नहीं पहुच पाया मेरे हालात को मेरा बच्चा नहीं समझ सकता था तभी वो मुझसे रूट कर भाग गया एक पुलिस ओफिसर के नाते आप अपनी जगए पर सही है उसका दुख भी अपनी जगए पर सही है अब बड़े होने के नाते आप भी को समझना होगा सर कि वाग यार कैमरा रेटी है ना मार टीवी कैमरा पारफेक्ट है तो चलो उसे रेड हेंड पकड़ते हैं हेलो हम आपको कहां कहां ढूंड रहे हैं और आप यहां मिले बात क्या है आप भूल गया है हमें याद है इसलिए हिसा देने आ हैं लीजिए ना सर सर क्या हूं आप ले मी रहे हैं इस अज़ोगा बैसलिए प्रेक्टिस कर रहा है आप सहरे है इसे चोड़िए यह लीजिए नहीं नहीं आपको लेना होगा वरना मैं करदा हूं अन्ये दूबे जी सर क्यास ले लो और इसका कामरा प्का सर आपको कैसे बता चला ये डे चैनल से कैमरा लेक्या है है उसी चैनल का कैब भी पहन के आ गया है उल्लु का पथा मा अच्छे के सर वैंक का काम पूरा हो गया तो ले जाए नमस्ते साथ मैं श्रीवनी का फादर हो है यह सब क्या है इंस्टिट्ट्ट की ओपनिंग है यहां लओ यह बच्चे कौन है अनात है बेटा और मेरी बेटी की तरह है है वह चाहती है कि यह भी आम बच्चों के तरह जिंदगी जी है इसलिए इस कॉंपेटेटिव वर्ल्ड में वह उन्हें अपने पैरों पर ख़ड़ा होना सिखा रहा है इस लड़की की सोच हमारी सोच से दो कदम आगे नितली चलो चलो आई जी सहाब काशी से कई अनात बच्चों को ले आये हैं सर इसे बताया अब पूरे डिपार्टमेंट को भी बताते रहना चुपकर अरे आजकल जब देखो डीजीपी सर मुझे ढूंटे फिरते हैं इन्हें अब अपनी ड्यूटी की फिकर नहीं है क्या तुम्हारे पापा तुमसे दो सेकंड बात करने के लिए दो हफ़ते इंतसार करना पड़ता था हिंए एक बार मेरी बात सुनतो लो उस दिन वयद्ण की घो करनाओ खुद के दammenपर पोलीस बना हुआँ खुद के दंपर यहां आएओ और हुद के दंपर चीके तक पहुंचां हुआ खुद के दम पर ही आगे बहुत कुछ करूँगा बता दीजे ने क्या हुआ मा यह चोटी पर बहुत अच्छा लगी का ना तुझे के से पता कि छोटी ही पैदा होगी मैंने मनप जो मांगी है अब में यह क्या जाने अपनी छोटी बेहन को मैंने इनी हाथों से चिता पर चड़ाया था बरसो बाद एक और छोटी बेहन मिली है बरसो बाद खुशियां मिली है अब दोबारा मेरी जिंदगी में आकर मेरी खुशियां मत चीनियेगा चीर्स क्लाइमेट बसते भाई इस वेदर में अगर एक आइटम मिले और भी मज़ा आए आज पास आप्ट्वेर कंपनी से एंफोसेस इंफोटेक रोड पर मिलेंगे बहुत से ब्यूटिफुल गल्स वेद वेद कानल पिल्स कुण में बाद कर दो झाए़में मीडिया और प्रेस इसमें इंवाल्व है, इस केस को बहुत समल कर हैंडल करना होगा, समय समय पर मुझे अपडेट करते रहना मुझे का इसने बंदर समझ रखा है, जब चाहे तब बुला लेता, मुझे का और कोई काम नहीं है आजाओ, मिनिस्टर, सही समय पर आये हो, इंटर्व्यू स्टार्ट करो, आपका भाय पॉलिटिक्स में तरक्की करेगा, इस बात का आपको विश्वास है, पूरी तरह विश्वास है, बुढ़ों में, विकलांगों में, मुख्य तोर पर महिलाओं में, इसके प्रती बड़ी की इजसत है, आप एक कुछ बोलिये न, बिल्कुल सही कहा, इनके छोटे भाई, लेडिस पर बिल्कुल कॉंसेट्रेट नहीं करते हैं, सिर्फ स्टेट की भला ही सोचते हैं, एक दिन ये जनाब, एंजी लेक के पास, लेडिस के साथ रंगे हाथों पकड़े गए थे, उसक केस को डीजी पी एंडल कर रहे हैं जी के, अगर मैटर बाहर आया, तो मेरा करियर और इसके फीचर की वाट लग जाएगी, अरे चुटे पैसे फेको तो अच्छे से अच्छी मिल जाती है, फिर रोड पे हेवानियत क्यों करना, कैस्ता उस क्यों बनाए भई हमने, एक कर देखोगे तो पता चलेगा, आज हम पर इल्जामों के बं फोड रहे हूं, तुम्हें कुर्सी दिलाने के लिए हमें दल्ला बनना पड़ा था, फोन, फोन का है मैं, पहले बताओ, इनमेंसे तुम्हारा जूठा गिलास कौन सा है, मैं कौन था, तुम्हारी जीब का एक इस तरह के बैड रेप्रेटिशन वाले ही, एक अच्छे पॉलिटिशन बनते हैं, तुम्हे भरोसा है, मुझे भरोसा है, ये चोटे भाई नानू, जड़ा बोलो, सभी भाईयों और बहनों, सभी भाईयों और बहनों, सभी भाईयों बिल्कुल पॉलिटिशन ऐसा, तु पक्का परलिमेंट में जाएगा, डीजीपी का कुछ करना ज़रूरी है, बहुत खतरनाक आत्मी है, अजर भाई, पावर वाले को कभी टरना नहीं चाहिए, दस मिनिट बात करूँगी, तो तुम मुझे जाने दोगे न, तो बोलो, दीदी मान गई, जीजा मान गई, अगर तुम भी मान जाओ, तो हम चट मंगनी पट ब्याहा कर सकते हैं, हुँ तुम्हारी बाते सुनकर दिल करता है तुम्हारा चेहरा नोश कर कव्वों को खिलादू पता है जब तुम गुश्य में बात करती हो तुम्हारी खूबसूरती डबल हो जाती है इस प्रक॥व बात कर रहा हूँ और कुले कीजिए यह तो लटकियों के आदत है नक्रे दिखाएगे, थोड़ा सा ही तरहेगी. सच सुनो, मैं किसी और से प्यार करती हूँ. बाबी, कौन है वो? मैं नहीं बदाऊँगी. चुपचा बता दो, डूणडा तो भारी पड़ेगा. सुनामी स्टार सुभाश. पहली मुलकात प्रेस मीट में हुई थी. धीरे-धीरे बात्चीत होती रही. फिर उसके बाद मेरे दिल में बस गए, ओके? बायो डिटा बताईए, दूबी जी. ये पहले एनार आई था. कॉमेडियन दिखता है बोलके फिल्मों में चांस मिल गया. चांस देने वाले ने ही बात भी इसके एक्टिंग देके आज महत्या कर ली. ये जुनामी स्टार हमें मिलेंगे कहा? स्टाट कैबरा. एक्शन! प्रोट अके है, सार? सार, सूपब सार, एक्सलिंट, क्या सूपर बाइट की है? मैं पूरी मेडिसिन ले रहा हूँ. डिरेक्टर हो, डिरेक्टर से फालो करो. आदे तेने रितिक को दिलवाया, मैश ने इमरान को दिलवाया, मुझे भी दिलवाओ. क्या दिलवादो? लिपलाक. यह क्या यार, कुछ की आहीं नहीं, और इसकी उल्टिया शुरू हो गई. ताम मांगने के लिए आगे पिछे करती थी, अब उल्टिया कर रही है. गुद मॉर्निंग, सर. हाँ, प्रोडियूसर साब, बताएए क्या बार? आपने मेरी फिल्म का नाम धनिया रखा, इसलिए वो बिक नहीं रही है, सर. शट अप, मिर्ची नाम की फिल्म जब रिलीज हो सकती है, तो मेरी धनिया क्यों नहीं, फिल्म बेचना आता नहीं, और इल्जाम लगाते हो, जाओ. मुझसे क्यों मिलने आयो? सर, वो… कौन है ये पारो, मैं इस दड़की से प्यार करता हूँ, मुझसे पीचा छुडाने के लिए, इसने कहिए आप से प्यार करती है, आप सच्चाई बता दीजिए, मुझे इत्मिनान हो जाएगा, हाँ था, यह मौका क्यों छोड़ू, मेरी गल्फ्रेंट से तुम क्यों प्य यह आप यूथ हीरो के साथ आप बहुत बेरेमी से डील कर रहे हैं, सर, इस प्छूलाओ, यूथ हीरो हो ना, ब्रीच साथ नहीं देरे, हम आपस में क्यों लड़ रहे हैं, बड़े भाई, उस लड़की को यह बुला लीजे, दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, मैं एक दिन पीछे चाल रहा हूं, बहुत बुरा किया, कौन है वो, कौन है जो मेरी चुटकी से प्यार करता है, यह ग्रीन शेट वाला बुढ़ा हूं, यह है, बुठे, खूसट, एक टांग कबर में और दूसरा केले के छिलके पर फिर भी जमान फूट रहे हैं, सुनामी कि इधर वेटिंग कर रहा हूं, जिसका इंतजार था वो आचुकी है, मैटर बता देंगी तो हम F.I.R. करेंगे, हार डायलोग देने का टाइमिंग होता है, और राइमिंग होता है, यह मुझे भसाना चाहता है, लेकिन यह जानता नहीं कि यह दिल, तुझे दिलो चाहता ह पुलिस से घबरा कर तुम हमरा प्यार साक्रिफाइस कर दोगे, सुभाश, I love you, I just love you. Time please, get back. बाबाबाबाबाबा, क्या सहन शक्ती है sir, you are a real hero sir. कि तरह पिट रहा हूं काय किसा हैं शक्ति ठीखने में ये मजनू है और ये लेला पीच में क्या करेगा ये च्छाला तुम्हारे लिए ये परफेक्ट है समझे की नहीं पैका नमस्ते साथ अरे रुको मेरी बात तो सुनो उन्होंने सच्छाई बता दी अब तुम भी सच कह सच बताओं I hate you I hate your character I hate your attitude मैं एक इमानदार जॉनलिस्ट हूं और corrupt police officers के साथ बात नहीं करती इसलिए अच्छा होगा कि मेरा पीच्छा करना छोड़ दो तुम जानते हो हाली में इस शहर में एक software engineer का murder हुआ है जहां murder हुआ वहाँ एक गाड़ी का number plate मिला है वो number plate तुम्हारे भाई और इस घर के नाम registered है सो तुम दोनों को police station चलना होगा क्या हो अब रहोनी बहुंक क्यों रहो बड़ों के सामने बहुंकना नहीं चाहिए पता नहीं है क्या तुम्हें काफी वफादार लग रहा है चार दिन हड़ी डाल कर पुछकारेंगे तो ये भी अपने आप लाइन पर आजाएगा जीके जी कार चोरी होने की कंप्लेंट दी थी ना चोरों ने तो गाड़ी का बुरा हाल कर दिया और जब मुझे वह गाड़ी मिली नंबर प्लेट मिसिंग थी अरे नंबर प्लेट तो डीजी पे साम ले आये हैं ऐसा क्या देखाओ तो क्या यह वही है एपी नाइन जेट फोर सेवन थी सेवन अरे यह तो वही है जी के जी यह तो मिल गया मेरा पेमेंट स्टेटमेंट दे कर गाड़ी कब से मिली जी मुझे पुलिस टेशन ले जाने वाले थे जब भी पुलिस वालों को अपने आस पास देखता हूं तो मेरा खून खौलने रखता है तुम फिर से जरी आई हेट पुलिस यह तो बस एक सैंपल है सर आगे-आगे देखिये होता ह क्या है कैसे हो अंकल बड़े साब बहुत अपसेट लग रहे हैं तुमने गलती कुछ ऐसी की है कुछ भी कहते हैं अगर मैं गलती करता तो मुझे ऐसे ही चोड़ते थे गलती वो थी जिससे इनकी बीवी बच्चे इनकी लाब परवाही की वज़ए से मौत की मुमें गाई जानते हो यह लोग कौन है स्काइम करने वाले पॉलिटीशन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टेबल पुलिस ऑफिसर्स है पांच हजार रुपए में बिखने वाली रिश्वत्खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिखाव पुलिस गली गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद कि हम मौत के मूँ में जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने ज़ौर करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते हैं हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिस से माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इंसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाला होता है सक्चा पुलिस ऑफिस है अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटो उसको इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही के वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हां सही वक्त पर मैं तुम्हारी मा के पास नहीं पहुचवाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी मा और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ ना इंसाफी हुई लेकिन उधर सैकड़ों लोगों को इंसाफ मिला आई विल एक्ट विथ हॉनस्टी कर्ट सी इन रिगार्ड फॉर दर वेलफेर आफ वदर्स और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शांती को कायम रखूंगा इसे शपर लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए ड्यूटी इस फॉर्स्ट फैमिली इस नेक्स्ट तुम मुझसे नाराज हो इसलिए जीके का सपोर्ट कर रहे हो ये जो मर्डर केस है जानते हो किसका केस है उस रड़की को तुम भी अच्छी तरह जानते हो इस बच्छी को चानते हो किसने मारा कितनी पेदर्दी से मारा इस चुड़ू, चुड़ू मुझसे जैको, भागरी, जैको, भागरी, कहा गारी स्वीवाणी, तोटे, तोला स्वीवाणी, कुछ बोलो, कुछ बोलो, स्वीवाणी वो हमारे हाथ से निकल गई यार होश में आते ही श्रीवनी के पिता ने मुझे सारी बाते मताई तब मुझे सच्चाई का पता चला श्रीवनी के साथ जो हाथसा हुआ, वो सरे आम सडक पर हुआ आखिर उस बेचारी की गलती क्या थी? किसी मजबूर की इज़त को बचाते हुए, वो मासूम बली चड़ा दी के वो जी के अपने पावर के दम पर अपने छोटे भाई को बचाना चाहता है क्या उस शैतान को माफ कर दिया चाहे? तुम मुझे अपना पिता मानो या ना मानो कोई बात नहीं लेकिन उस मासूम बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं ये तुम है डिसाइड करना होगा गूड इवनिंग एवरीबरी ये केस सॉफ्ट्वेर इंजीनियर के मर्डर का नहीं है श्रिवनी नाम की बच्ची का केस है उसकी मौत के पीछे पावफुल लोगों का हाथ है प्रिशर चाहे जितना है मैं किसी को नहीं बख्षूंगा सब को सजा दिलवा कर रहूंगा इस केस को हमारे डिपार्टमेंट ने एक चैलेंज के रूप में लिया है और अगर मीडिया वालों का सपोर्ट रहा तो श्रिवनी के बिता के कंप्लेंट के मताबिक मैं एक्शन जरूर लूँगा और जल्दी ही ये केस क्लोज करूँगा मेरी जाली खत्रे में है शेकान लेस्ट मूब बचा लीजिए शार बचा लीजे शार शार यह लोग मुझे मार टालेंगे बचा लीजे शार कि तुझे क्या लगता ये तेरी जान बचाएगा ये असली पोलिस वाला है एक बार उसे नोट दिखाऊ ना चुप चाप लेके पतली गली पकड़ेगा ये ले उठा और निकल यहां से कि यह हमारा कुछ नहीं बिखाड़ेगा जा उस बुड़े को घसीट के ला कि यह हमारा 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 कि एक पिकल्यान अजुदी सब्सक्राइब ऐ lyn 소 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु पूझ अलो एक पी आमें बाट डालेगा मैं और आद हमाई में अच्छान ओदले बदले सुर्फ सिंसियर ऑफिसर का कीड़ा जाग क्या है वो केड़ा तो मेरे अंदर बच्पन से ही था पुलीस की सिंसियारिटी से मुझरिम का कितना नुकसान होता है वो तुझे जल्द पता चल जाएगा ब्लडी फूल तेरा फरिश्टा भी मेरा कुछ नहीं विगाड सकता मैं वो हाइवे का रोड नहीं जो तेरी स्पीड बढ़ने देगा घाट का रास्ता हूँ स्पीड बढ़ाई तो खाई में गिरेगा तो मुझे जानता नहीं है मेरा बायो डेटा सुनेगा तो रॉंगते खड़े हो जाएंगे तेरा और तेरे भाई के जिंदगी का आज आखरी खुशी का दिन है इसलिए अगर कोई आखरी ख्वाहिश हो तो उसे आज ही पूरी कर लो तेरे भाई को बचाने के लिए अब चाहे तु मीडिया के पास जा धरना कर रास्ता रोको कर जो चाहे कर ले कुछ हासिल नहीं होगा पुलीस की हैसियत क्या होती है ये तू नहीं जानता मैं तेरी जिंदगी का सबसे बुरा सपना बनूँगा बचाने बचाने कि बोलो दू बेजी वो जीके के गुंडों को छुडाने के लिए बेल ओडर लाए हैं से कितना ही दुदार करवाएगा अब सर बेल पेपर्स बेल तरीके से मांगनी चाहिए दूबे जी सर रिया कीजे उन्हें कि आजाओ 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 यह क्या हो रहा है सर बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडी कॉंस्टिबल से बत्तमीजें तुम्हामे फसा रहा है यह क्या है सर बेल ओडर मिलने के बाद भी उन्हें नहीं छोड़ा आपने यह लेजे पेपर और उन्हें छोड़ दीजिए ओके दूबे जी यह सर अरे सर यह सब क्या हो रहा है बेल मिलने के बाद तुमने ऐसा है और हवालदारों पर जान लेवा हमला तुम हमें फसा रहे हो अब सब को बुला के फसा रहा इसलिए यह हो सवाल का जवा हम भार से ही देंगे अटेक्शन हाँ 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 है अब वर यह बोम है रहा इस नग्यारे मालूम है हर यह यह बोम है है नहीं पागल के तु MON आखे तो यह परिन यह पें ऩॉइप यह heck एट है फी यह चैन और यह बिल मिलने के बाद हमारे व्र्ली स्टेशन पर हमला कर रही हो हर तुम हमेड है यह हैं फॉम मिनिस्टर ने पर हैं सर चाहे हों मिनस्टर हो दो च्क व्न जो अपने चेले चपाटे चम्चो को बचाना चाहता है, वो अपना पैन कार्ड, राशन कार्ड, आधार कार्ड लेकर पंधरा मिनिट में यहां हाजिर हो जाए, तब ही रिहा करूंगा इनको, उससे एक भी मिनिट्स जाता लिया, तो इनकी मयत पे आ जाना, यह तो ऐसे बात कि पुलिस स्टेशन में कदम रख लो, राजा, नहीं तो फंस जाएंगे नमस्ते हो, मिनिस्टर साहव, नमस्ते प्यारे राशन कार्ड, आदार कार्ड, पैन कार्ड और सारे सबूत लाया हो, मेरे बंदों को छोड़, जल्दी कर फर्स टाइम पुलिस स्टेशन आये हो, खातरदारी होनी चाहिए, कौफी, टी, कौफी टी कौन पीता है, हम तो यहाँ आगे, यही बहुत बड़ी बात है, थंड़ा एक कौटर बाद में दिखेंगे, है ना जीके, इजज़त अफजाई बहुत हो गई है, अब जरा उनको छोड़ भी दो, उन सब को छोड़ दो, ठीक है सर, हम बार ने आएंगे सर, साब साइन करेंगे, उसके बाद यह सेलिट बारेंगे, फिर डंड़े जुते शुरू हो जाएंगे, हमें बार ने आना से, आना से, बार आजा बेवकुफो, जिरोने कभी थाने का मूह नी देख उसे कोर्ट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे, गवाह पेश करने होंगे, लंबा चोड़ा प्रोसेस, इसी बीच मैं अपने छोटे को पार्लियमेंट की कुरसी पर बिठा था, पॉलिटिशन क्या बला है तुझ जानता नहीं, पॉलिटिशन क् पॉलिटिशन यानि लीडर, उनका हर अलफास तुम्हारे लिए एक हुक्म है, पॉलिटिशन यानि मजिशिन, माया, माया रच्टे हम, और सुनो, इसे यहां से कहीं मत भेजो, इसे यहीं रहने तो हम खेल खेलेंगे इसके साथ, है सिपी, तुझे एक हफ्ते की महलत देता हूँ, अगर तम है तो मेरे छोटे को अंदर करके दिखा, वान वीक, ट्राइ करके दे, वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तीन दिन ही काफी है, जी के, आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले आफिसर का सामना किया होगा, अब सामना कर मेरे बेटे का, गुड जॉब, तैंक यू सर, दीदी, मेरे होने वाले पती का ओफिस यही है, हाँ, अचानक तुझ में ये बदलाव, अच्छे अच्छों को बदल लेती है मावब, पिर चल, इस केस में सिर्फ एकी गवा हमारे पास है, सौफ़वेर इंजीनियर, वो लड़की इस हाथ से से घबरा कर, ये शेहर छोड़ कर चली गई है सर, पता लगाने की कोशिश करो कहा रहती है वो, अट एनी कॉस, वी हैब टु ट्रेसर, ऐसी कोई बात नहीं है, लड़ू तो मै मामा जी के ऑफिस में आई हूँ, वो प्रमोशन के बारे में उनसे कुछ बात करनी थी, अच्छा सीधे ऑफिस आजाओ, आप तो बहुत अच्छे इंसान है, ये अंदर फैन क्यों चालू है, अपका ध्यान कहा है, अंदर फैन चालू है, जाकर फैन बंद कर दीजी, इलेक पुलिस वाले से प्यार हो गया, लेकिन वो पुलिस वाला इनने टाइम नहीं दे रहा, इसलिए ये सर के पास कंप्लेंट दर्श करने आई है, ये सर बिलकुल सच कह रहे है, जूट नहीं बोलता है, सर, लेकि जाए इने, आपको समझ अकल बुधी कुछ है कि नहीं, कहीं किसी भी वक्त अपनी भेहन को लेकर आजाती है, बड़े साप के सामने फज़ जाते तो क्या होता, अंचली, बिस्टरब किया, इसलिए सौरी, तुम्हारे कहने और करने में बहुत फर्क है, तुम्हें मैं आज समझ पाई हूँ, श्रीवनी को इंसाफ दिलाने के लिए, त एक लाइफ पाटनर की तरह, अलो, अलो, SCP, गुद इवनिंग, सुना है, बाप बेटे दुनों मिलकर बहुत महनत कर रहे हो, तुम दोनों की स्पीड को ब्रेक लगाने के लिए, ब्रेकिंग न्यूस देता हूँ, जल्दी से अपना टीवी आउन करो, श्रीवाली का केस दो वर्दात वाली जगह पेह में ये सारी चीज़े मिली हैं, तु मेरे भाई को लॉक अप में बंद करवाने वाले हैं, लेकिन अब तु ये उसे सलूट मारेगा, अरे, SCP, फिर से अपना टीवी आउन कर, सारे पार्टी कारेकरताओं ने MPGK के छोटे भाई को यूद प्रेसि टू, शौक नंबर टू सुनो शिकांत, सभी पुलिस टेशन में इंफर्मेशन भेज़ दो, उस मेडम का जल्द से जल्द पता लगाना है सीनू, अपने साप को देखो, तीन दिन में अरस्ट करने का बोल कर, आराम से लस्सी पी रहा है सर, वो लड़की कौन थी, उसका पता चल गया है गुड, सुनो काशी, तुम हाई सिक्यूर्टी लेकर, इमेडेटली उसे यहाँ पर लेकर आओ गोविंदा, गोविंदा आपकी वो मैडम तिरोपती में छेपी थे ना, डीजीपी साहब तुमारे ओफिसर्ज वहाँ पहुचे, उससे पहले इंडिगो फ्लाइट पकड़के, हमारे लोगों ने उसे कबजे में ले ली इस केस की आई विटनेस वाली लड़की की, आधे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे वे एसेपी, कुछ तो बोलो, तुमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूँ सुनबे जीके, इंडिगो फ्लाइट, हम, चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूम के तो आए, बट टोटल वे, वो लड़की मर्डर के वग्त, मोहकाई वारदात पर थी ही नहीं, इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी, में विटनेस नहीं, वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारंट साइन करेगा, केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में, यह, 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 क्या भख रहा है तुछ? तेरे आसपास कोई टीवी हो तो, उससे जरा ओन करके तो देख, एए, टीवी, टीवी ओन कर, हाँ, अभी ओन करता हूँ, चाहे मैं अपने तेरे इलाके में रहूँ, चाहे मैं तेरे इलाके में रहूँ, या फिर इस दुनिया में कहीं रहूँ, तुझे एक दिन सबक जरूर सिखाऊंगा, क्या बात है, यह, डालोग्ट दिया है, न्यूस चैनल लगा, श्रिवनी केस में एक नया मोड, बहुत दिनों बाद ही साह पर इस केस में प्रोग्रेस हुआ है, पुलिस ने इस केस के एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है, वो कौन है, देखते हैं वारदात वाली जगए पहमें यह सारी चीजे मिले है काविया को जीके के भाई और उसके दोस्तों ने मारा है, यह मैंने अपनी आखों से देखा है, सार अब उस वक्तों मैं डर के मारे मता नहीं पाई, लेकिन इसी पिजर ने मेरे हिनमत बढ़ाई, इसलिए आज मैं बोल पा रही हूं, उन शैतानों ने उसे जिन्दा जला दिया मालिक, आप इस मुझीवत से कैसे बचोगे, उसकी गवाई से आपको छोटा भाई फंस गया, अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूणेंगे, और एक बात, आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है, और वो हीरोईन, हाँ तेरा भाई असवक्त पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा, तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है, आने वाले साथ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज तबाह कर दूंगा, गेट रेड़ी यहां तो लॉक है सर, वसीं, ओल्ड सिटी का शेर, क्या रहे, बहुत होश्यारी दिखा रहा आजकल शहर में, मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझ में, अगर है तो दस मिनट में पुरानी बाशाब बस्ती में आकर अपनी हिम्मत दिखा, आकर दिखा आपनी मर्दानगी! आपनी मरे कुछ दिखा, आपनी मरे अखनी हिए! कॉमों सर्च सर्च कोई कोला मत छोड़ना कोई बीच में तो मुझ से बाख कर अरे मार क्यों रहा है कम अब से बाख कर दूएट फास्ट सर मिल गया सर मेरा बेटा यह मेरा इलाका है तू यहां से जिन्दा बच कर नहीं जा सकता है बरुस साले को अजब ल्लाही मिनस्शेतान निर्रजीम बिस्मिल्लाही रह्मान निर्रहीम अलहम्दुलिल्लाही रबिलामीन इन्नमिन अक्वरिल असामी अन्व अयादल मुजबीन लायक तिर्लहू वहूम् वसीम भाई कुरान पवित्र ग्रंथ है इन आयतों का मतलब समझते हो तुम गुनहेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुनहेगार होता है गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता आप यहां अधिकर रुक जा या पैसे की बात कर रहा है अरे तुन टेंशन ले रहा है हमारे मिनिस्टर है ना सेंटर में भूल गया पुलिस वालों को कैसे मार मार के मार के यहां से बगा आया है इस एसी पिको बिदेख लेंगे कर दो गुआ हञेसे टहर ऐसे हैं ग। तेरी ये चुर्रात फर्स टाइम तेरे गर में पुलीस की एंट्री हुई है जीके दमाकेदार एंट्री नहीं हुई तो लाइफ टाइम मुझे याद कैसे रहा है एंबी के घर में घुसकर तोड़ फोल कर रहा है तू बताएं कितना बड़ा क्राइम है अच्छा वर्दी वाले को अब तू कानून सिखाएगा दूबे जी अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है ऑफिसर कल्यान जब जीके के भाई को अरेस्ट करने के लिए आये तो जीके के आदमी उन्हें उन पर जान लेवा हमला किया उन्हें जल्दी ऊपर नहीं जाना था इसलिए उन्हें काउंटर फाइरिंग की अच्छा अच् सिटी के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स हैं मताई ये डॉक्टर्स ये बच्चा अपने आरोपों को बर्दास्ट नहीं कर पाया इसलिए इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया जिससे इसके ब्रेन में इंटर्नल सेरिब्रल हैम्रेज हो गया अब इसकी बॉड़ी जिन्दा लाश हो चुकी है कि ट्रीट्मेंट के लिए इन्हें अमेरिका ले जाना जरूरी है इसलिए कोट से पर्मीशन भी लेकर आया हूं चाहे तो देख भी सकते हैं इवनिंग 5 o'clock फ्लाइट एमिरेट्स दूबे जी पेट्रोल क्यों डार रहा हूं गबरा क्यों रहा है जी के आयुरुएद एक्सपर्ट हूं वेर साइन्स फेल्स आयुरुएदा वर्क्स बेटर क्या कहते हो डॉक्तर आपने सही कहा मैच बॉक्स होगा विया डॉक्टर्स लाइटर रखते हैं अरे नानू सर आपका आइड पूरी बॉड़ी उटके दौड़ने लगेगी जंगल में ट्रेलर दिखाया था लेकिन आज तो जीका को पूरी फिल्म दिखा रहा है क्या हुआ बच्चे काम हो गया क्या अभी आया गाहां से कब आए बताता हूं बाजू के घर में फाइनिस मिनिस्टर रहते हैं मेरे पुराने दोस्त है उन्होंने बुलाय था तो आयता यहां पार क्या पुलीज क्या है अब मैं बताउ हूं मतलब पावर हमारी मोहर तेरे घर पर लगाही है पुलीस मतलब डर जो इसकी आँखों में दिख रहा है पुलीस मतलब गुरूर जो मेरी रगों में बहता है उस मासूम लड़की की जान लेने वाले इस कुट्टे को उसकी कबर तक पहुँचा कर ही चैन की सास लूँगा मुकर्रर किये हुए वक्त पर ही तेरे भाई को पुलीस स्टेशन ले जाऊंगा चाहे तु पैसों का सहारा ले अपने चम्चों का सहारा ले भगवान के आगे हाद जोड घुटने टेक और भीक मांग वो तेरी मदद करे तब ही इसे सजा हो कर रहेगी तुझ में हिम्मत है तो तेरे भाई को सलाखों से बाहर निकाल के दिखा जी के वामुली इंसान के खून में भी चिंगारी होती और जो ये वर्दी पहनते हैं उनमें ज्वाला मुखी यह क्या सर अचानक इतनी बड़ी पार्टी क्यों रखिया पुलिस की पावर क्या होती है जी के को मेरे बेटे ने दिखाया है तो सेलेबरेशन तो होना ही चाहिए दिस इस फॉर माई सन जानो यह सच्वा पुलिस की पार्टी है यूनिफोर में अगर किसी ने मुझे पैचान लिया तो क्या हुआ सब को लगेगा थाने से डरेक्ट आ रहे हो खि었ंट अब चलो सर की बहुत महनद मेंद से साडी पहिनी एं माही एक्सक्यूज मी सार यू टीवी रपोर्टा ओ श्रीवनी केस में मैं इनकी हेल्प कर रही हूं गुड तुम्हारा सपोर्ट इसे बहुत कामा है वाइफ और हस्बन बन जाएंगे फिर और भी सपोर्ट करोंगी वाट यह कह रही है कि प्रेस और पुलीस के संबंध हस्ब यह प्रोफेशनल है यह जूटा पुलीस वा लाएंगा यह सच मुझ के पुलीस है पुलीस में है तो हमारे पास कंप्लेन लिखाने क्यों आई थी इनके कहने पर इस्टन एक्स्प्रेस जोन का नाम पूझा तो यह ट्रेन का नाम बदा रहा है कन्फ्यूज है सर इस्जोन डेजिक नेक्शन क्या है अरे क्या मेरी तरफ देख रहे हो अरे तुमने शादी किया ना तो तुम बताओ ना डी सीप है इस्ट जोन का डी सीपी तो मैं हूँ अरे भाई मेरा ट्रांसफर कव हुआ पाल्टी में हो ना पाल्टी में हो जाओ आपे संबर बट रहा है जाके नहीं हो लेकिन जब तुझे बेटा बुकारूंगा तो मुझे बहुत फख्र होगा I'm sorry नहीं पापा आपकी और आपके वर्दी की एहमियत को अब मैं समझ गया हूँ मालिक शेर का निशान चब गया है मैं उतना हिससे निकाल कर सिमेंट भर देता हूँ क्योंकि अगर मैंने वहाँ बॉल पेपर लगाया और लाइट अन किया तो और ज्यादा चमकेगा और आप जलोगे देख पूरी पबलिक हमें सुन नहीं है शोर सुना ही दे रहे हैं उन्हें सचाई ना पता चल जाई ही समको बताया कब दर चिपाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं अपने भाई को किस तरह से बचाऊंगा और तो सिमेंट लगा दूंगा पेपर चिपका दूंगा यह जरूरी है और क्या करें यूथ लीडर्स अलाखों के पीछे तो यूथ साइलेंट क्यों है हमारे जितने भी यूनियन लीडर्स है उनके आ किसी को मत सोड़ना कि दूबे जी महरबानी करके रास्ता खाली कीजिए आपके सामने आपका भविष्य पड़ा जीके के बातों में आकर उसे बरबाद मत कीजिए तुम हमारे भविष्य की चिंता क्यों कर रहे हो साब आधे गंटे के अंदर जीके के भाई को छोड़ो वरना पूरा शेहर तबा हो जाएगा कि उसेड कर लोगा हम ज्यादती वर्दाश्ट नहीं करेंगे पूलिस गोज़तर किया तब यह कोई गुना नहीं किया हमने जवाब क्यों नहीं देते सर सिटिजन्स गल्ती करें तो गलती पुलिस की है तो स्टूडेन्स गलती करें तो गलती पेरेंस की कि हमारे बच्चे चुप रहे अच्छे संस्कार दिये हैं उन्हें हमारे बच्चे गलती नहीं कर सकते बहुत बश्चा आई तो हम परदास नहीं करेंगे है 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 यह क्या साब अपनी ड्यूटी भूल कर पिकनिक बनाने आए हो क्या है लेकता है हमसे डरकर CRPF लेकर आये हैं जो आये हैं वो CRPF में MRPF हैं मदर्स रापिड प्रोटेक्शन फोर्ट माँ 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 दियर मदर्स टेक पोजिशन अटाइक माँ दूबे जी चलिए क्यारन खेलते हैं माँ को अपना काम करने तो हम यह खेलते हैं माँ करने के लिए ताइं भाट रज़ी करने के लिए दाइं पाइं नहीं जाएं अब्स पाइं ओके चेल मी, वट इस दे यूज़ अफ कापासिटर? चेल मी, वट दे यूज़ अफ कर रही हो मा? सीरल वाली माव का लेकर क्यों डरा रही हो मा? आपको देख के मेरा दिल जोरो सो धड़क रहा है मा? मैं माफ भी मांगता हू मा? चाहो तो सजा दो मा? मैं जानता हूँ मैंने आपको दिल दुखाया, माफ कर दो मा, माफ कर दो नॉटन के अच्छे बिटा अगर आपकी मा होती तो आपकी वीजी तरह कुटाई करती है अच्छ नहीं सब्सक्ता हूए ने को परेगा स्टाइश? अच्छ यह सब क्या चलना है? अच्छ भारत की तरह बच्चों का मन भी तो सबच्छ हो जाए जों तक तक तुम लोगों में अखल नहीं आती, सलाठों के पीछे ही रहो सर, सब साफ हो गया थांक्यू माजी हम हलो लाइव टेली कास्ट कैसा लगा मिस्टर जी के? तेरे पास अभी दो दिन का वक्त है आल दे बेस्ट वो पलिक्स वाला शिकंजा कसता जा रहा है भाई झाल झाल वो पलिक्स वाल या जाल झाल झाल वो एफ मजी मझे करते हैं करते हैं थे फुर्स करते हैं दो करते हैं भर्स रख पार मझे यह मालिक फेस्टूक के कल्यान का फोटो आया आप बोलो तुसे लाइक करूँ क्या जीके के बुरे दिन शुरू हो गया है यह वैन उसके घर की ओड़ रही है अब ही मौका है एट नॉट वन की सर्विस से बचलो निकल लो चुप चाप नहीं गए तो आओडियो प्ले करना सरा इस शहर का वन मैं शू लोगों को पुलीस पर विश्वास दिला रही है एसीपी कल्यान श्रिवानी को इंसाफ दिलाकर एसीपी कल्यान जनता की नजब में ह मालिक मालिक आप ज्यादा दिन तक यहां नहीं होगे इसलिए अच्छा है कि आप अपनी प्रोपटी मेरे नाम कर दो आफ ही सेफ रहोगे तूरिस्ट वाला लाइन पे है उस एसीपीन वैसे मेरा जीना हराम कर रखा है बची खुची का सर तू पूरी कर रहा है हलो तूरिस कि वह यहीं पर मरेंगे मैं नहीं मरूंगा मरे का तो वह एसीपी और उसके साथ मरे का उसका पूरा खान था ठीक है राजा जी के राजा आलात बहुत बिगड़ गया है केस बहुत आगे निकल गया है सिट्वेशन हाद से निकलती जा रही है उस दिन मेरी बात सुनता तो पर नहीं होता ना अब क्या किया जा सकता बताओ अगर मैंटर सेंटर तक पहुंच गया तो मेरी कुर्सी भी चली जाएगी यह बताने के लिए तो यहाँ विश्वास घाती कुट्टे मैं विश्वास घात करने वाला कुट्टा हूँ अरे तेरे भाई ने जब पुलिस वाले को मारा और वो दरवाजे तकाए तो मैंने तुझे समझाय था ना कहा था कि उसे सौरी बोल दे लेकिन तुने मेरी बात बिल्कुल नहीं मानी अब अपनी बात छुपाने के लिए त सबने वालिक विजय गुरूर की हार शैतान का नाश्ट भगवान जालिम को तब तक ढील देता है जहां तक उसकी हद होती है फिर जब शिकंद्र कसता है तो फिर उसका भगवान ही मालिक है उसका तुपीता है तो चड़ती नहीं है ना चिल मुझे चड़ती है तुने मैं तो चला भाई उस वेटनेस गाटरस मिल चोका आया मैं मेरी बात तो सुनो आज तुम्हारे डाडी से हमारी शादी की बात करके रहूंगी कुछ दिन और रुख जाओ ना नहीं रुकूंग अ हलो अंकल आओ बेटी बिल्कुल सही समय पर आयो तुम्हें एक ब्रेकिंग मैं नहीं पता था इनकी बेटी क्या करती है सर अमेरिका में सॉफ्ट्वियर एंजीनियर है अहां हां भाई रगू क्या मेरा काशी सर के पैस गुमाना जरा अपनी बेटी की खुशी के लिए एक रिपोर्टर का दिल को चलने वाले कमिश्ण काशी विश्वनात दुबेजी तो कल सुबहर दस बजे कोट में पेश करेंगे सर गुड़ कालियान एक माही बचा तुम माही को फालो करो मैं इस तरफ जाता है माही, आई ओके? गल्फ्रेंड मिल गई ये सोच कर ज्यादा खुश मत हो ये बता दूं के तुझे कवरेज एरिया से बाहर क्यों भेजा है मैंने इस ट्राप मैं अपने भाई को वक्त रहते बाहर निकालनूंगा तो उसका कुछ नहीं बेगाड़ पाएगा इस केस का तेरा वो प्राइब आइविटनेस और सपोर्ट करने वाला तेरा बाप उन दोनों को मार तूंगा एए time ofash मत कर हमारे भीश फास्क्लाब बहुत ज्यादा है आजा आज़ा, आज़ा, आज़ा अरे, लगता तेरा डाड यहां आ गया, आके उसकी बाड़ी ले जा सर, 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 बचाओ, सर दुबे, पापा का फोन नहीं लग रहा, उनका मुबाइल ट्रेस करो और मुझे बताओ सर, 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 इंद Hindu मैं, सर, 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 उन्हेंचेप़ जालो, सर सर सर, सर, सर सर जार, जार, जार! सार! अच्पर! सिंसियर पुलिस वाले या तो सस्पेंड होते हैं या बेमौत मरते हैं अब तु ही बता तेरे बेटे के साथ क्या किया जाएं हरे बेवकूफ, मेरा बेटा मुझसे तस गुना ज्यादा लाइन ओर्डर फालो करता है अभी तु चाहे मुझे मार दे, लेकिन वो आएगा और तुझे चहन्नम पहुंचाएगा फिर ये तेरे बाप का सामराच्य है खत्म हो जाएगा पापा पापा सब कहते हैं कि जीके को हमेशा होम मेनिस से सपोर्ट करता है आप लोग तो चारा तरह घुमते हैं आपको तो इस बात की सचाई पूरी तैसे पता ही होगी ना डीजीपी के बारे में मैं एक ही बात कहूंगा चाहे कोही नूर हो या डीजीपी हो दोनों की चमक में कोई फर्क नहीं है जैहिन जीके और उसके फ्रेंज को बेल मिल गई है और वो जेल से रियां हो गया सुजान B-16 श्रीवणी के केस में जो गुंडे अंदर थे वो बेल पर रिलीज हो गया से दुबे ट्रेन ओन मैं नहीं इस ट्रैक पर कंभी कबर का लेट आती है लेकिन उस ट्रैक कर संजर राइड टाइब रहाट रहाती है मेंशल नहीं सब्सक्राइड दोड़ियाड योल्य स्कूर्थ प्रणों और हो लेतिան लकाए जुब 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 अभे ट्रेन नहीं वो मौधार ही जर्माट टीवी एंड करने का टाइम होगा जी के आज सुभा ही जी के का पार्टनर रविंद्र और उसका बेटा एक ट्रेन अक्सिडन्ट में मारी गए वो दोनों ट्रेन की पट्री क्रॉस कर रहे थे, तभी एक तेजी से आती हुई ट्रेन ने उड़ा दिया Only three hours to finish दूबे जी, रख दयार है दोनों को मारने के लिए दयार है चोटो परेखुच चला दू, चला दू, अदर चला आपको चश्मदीत गवाल से मिला है, आईए एक्सिरेंट को अपने लाइब देखा क्या, आदे घंटे पहले ही देखा है क्या देखा एक बुढ़ा और उसके बेटे को गाड़ी रोक कर ब्रैंडी पीते हुए देखा है अरे, बड़ी मांधारी से कौटर लेके घर पे जाके पीता हूँ और ये तो हाइवे पे फुल बॉटल पी रहे है इसके बारे मैं और कुछ बोलना चाहते हूँ अब लेक डून्ट ड्रिंक और ड्राइव यार तुवारे दो आदी दूज है अरे, हमें भी देखता है आप लोगों को चश्मतीत गवास ही मिलना है ना तरह आप तो मैंस तमन्न, तमन्ना का फैन पब्लिक, सडक पे हुए हाथ से को तमन्ना की पब्लिसिटी स्टंड मानते हो वाट इस दिस यार, वेर आर यू कोई वो देखो, बुरे काम का बुरा नतीजा इस पेनिंग, यार फ्रम बॉटम आप मैं हाथ बेगिंग, तमन्ना का नाम बदना मत करो शी सो सिंसिटीड यार सीरिसली प्यारे जो सीरल केलिंग हो रही है उसकी मिस्ट्री क्या है मैं अपनी जान गवा कर परफॉर्मिस दूँगा क्या खून निकाल दिया तुम सब लोग तो जनलिस्ट हो ना तो फिर मिनुस पाल्टी के वरकर की तरह मुझ पर क्यों टूट पड़े जाए मैं कज़रा हूं क्या दोनों मौडर्स देखकर लगता है कि यह पुलिस की साज़िश है किसी की मौत कोई नों को भाना लेकर आती है मतलब आप इस बात को मानते हैं आपका मतलब यह बात सच है सचाई बताने से डरते हैं क्या मेरे प्रेस वाले साथियों मैं जब भी वक्त बेवक्त फ्रस्टेशन में रहता हूं उस वक्त मैं एक आइटम करता हूं यह राज जी की सारी जनता जानती है आप लोगों को नहीं पता वो क्या है सचाई जाए हो मेरे दुश्मनों पर आसू गैस प्रे की जाए आसू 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 ए सिपी तेरा अगला टागेट मैं हूं यह मैं अच्छी तरह जानता हूं श्रीवनी केस का हर एक कवा दुनिया छोड़कर परलोग सिधार गया है और तुझे सिंधा काड़ोंगा लाइट कितने बज़े किया दस बचे की मालिक तुझे क्या लगता है मुझे बातों में उल्जाकर मेरा लोकेशन ट्रेस कर लेगा अरे यह एरपोर्ट की जगह हम कहां आगे कर दो कि रूट गलत है रूट गलत है हम को नों ने आपको बताया अब भुखतो कॉम्प्रमाइस का सवाल ही नहीं तीरी सिक्योरिटी किसके जिम्मेदारी थी उसे देखा था गया चल कोई नहीं अभी देख ले आई हेट पुलेश करे सिक्योरिटी के लिए मेरे डिपार्टमेंट ने हमें एक बंपर आफ़र दिया था सभी ओफिसर्स रेडी हो गया लेकिन कोईंसिदेंटी लोटरी मेरी नहीं मैं भी अपनी सेफटी अपने साथ रखता हूँ मेरी एक बहुत ही बुरी आदत है दुश्मन चाहे जितना भी बड़ा क्यों नहों उसका सामना करना है आई टू आई वेस टू फेस चाहे उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े तेरे भाई की मौद तैय हो चुकी है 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 तेडGG़! तेड तेड壁! तेड़?! तेड़! वा के रभषते है! मुझ़! हाँ बो! पप्लेष कि ने! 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 हाई हाई तुमको सुनामी स्टार शुभाष तुम्हारी टेथ का विटनस हुमे लेकिन मैं भारा का हूँ अच्छा तुम मर जाओ कुछ सर एक बार इससे बलुआए I love police तब मुझे सुकुन मिलेका एक बार नहीं बार बार बोलूँगा I love police I love police But I hate criminals Officers ready Fire